आज बना रहे हैं लौकी के कोफ्ते तो एकदम सॉफ्ट बनेंगे अगर कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो। जैसे लौकी है वो एकदम कच्ची लें और इसको मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करें। लौकी को छील लेंगे, धो लेंगे और फिर इसे ग्रेट करेंगे। एकदम टाइट निचोड़ना है। एक कप बेसन डाला है हाफ़ के जी जितनी लौकी में। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक पिंच सोडा डालेंगे, थोड़ी सी डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, अजवाइन, इसमें डालेंगे हम हींग और धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और डाल देंगे इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक। और फिर इसको हम मिक्स करेंगे। तो मिक्स करते समय ध्यान रखेंगे, अगर पानी की ज़रूरत है तो लौकी वाला पानी हम इसमें ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और कोफ्ते फ्राई करेंगे। तो मस्टर्ड ऑयल को मीडियम फ्लेम पे हमने गरम कर लिया है, मीडियम टेम्परेचर है। और अब छोटे छोटे कोफ्ते बनाएँगे, बहुत बड़े साइज़ के नहीं बनाएँगे, छोटे छोटे बनाएँगे तो वो अंदर तक अच्छे सिक जाएँगे। और कढ़ाई में पूरा भर के इसे छोड़ देंगे, इसमें चम्मच बिल्कुल टच नहीं करेंगे। तब जो नीचे से सिक जाएँगे तब हम इन्हें पलटेंगे। और वो जो थोड़ा सा हमने सोडा डाला था उससे जो कोफ्ता है वो अच्छे से फूल के आ जाता है, एकदम गोल शेप में आ जाता है। तो आप सोडा ज़रूर डालें उसमें, थोड़ा सा डालें बस। या फिर अगर सोडा नहीं डाल रहे हैं तो उसका जो बैटर बनाया है उसको थोड़ा पतला रखें, नहीं तो आपके कोफ्ते हार्ड हो जाएँगे। ग्रेवी बनाएँगे तो ग्रेवी बनाने की एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे। एक कोफ्ता देखिए मैं तोड़ के दिखाती हूँ, बहुत अच्छे से अंदर तक सिका है। कढ़ाई में बारीक चॉप करके प्याज डालेंगे, उसे सेक लेंगे, फिर डालेंगे हल्दी पाउडर, इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा डालेंगे मैं जीरा पाउडर, थोड़ा गरम मसाला, एक चम्मच बेसन ऐड करेंगे और बेसन और मसालों को भून लेंगे। बेसन की एक अच्छी सी खुशबू आ जाएगी भुनने की, तब इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो बेसन डालने से आ, मतलब अच्छा टेक्सचर आता है ग्रेवी में, तो आप ज़रूर डालें, एकदम स्मूथ ग्रेवी बनती है।
और पानी जब डालें आप भूनते समय तो गर्म पानी ही ऐड करें, ठंडा पानी ना डालें। अब ग्रेवी अच्छे से मतलब जो मसाला है वो अच्छे से भुन गया है और इसे हमें पतला करना है क्योंकि जब कोफ्ते डालेंगे, नमक ऐड कर दिया है मैंने। जब हम कोफ्ते डालेंगे तो पानी वो सोख करते हैं तो करीब एक कटोरी जितना पानी हम इसमें ज़्यादा डालेंगे और बॉईल होने देंगे। फिर इसमें करीब दो बॉईल आने चाहिए, तब हम इसमें कोफ्ते डालेंगे। तो सारे कोफ्ते डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हथेली पे घिस के कसूरी मेथी डाल देंगे। मैंने एक प्लेट में निकाल ली है। और फिर डाल देंगे इसमें गरम मसाला, थोड़ा सा हरा धनिया काट कर डाल देंगे और दो मिनट के लिए इसे हम ढककर मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे। फिर इन्हें आप सर्व कीजिए चपाती के साथ, राइस के साथ। इंजॉय करिए फैमिली के साथ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye, thank you.